हेलो एवरीवन, आज अपन देखेंगे क्रोमोसोम टाइप्स देखेंगे, क्रोमोसोम के शेप देखेंगे और उनकी पोजीशन देखेंगे, सेंट्रोमियर की उनकी पोजीशन देखेंगे। तो जो सेंट जो मेटासेंट्रिक रहते हैं, जो वी वी शेप के रहते हैं, अब मेटासेंट्रिक वी शेप के कैसे रहते हैं, जो मेटासेंट्रिक रहते हैं वो दोनों ऐसे मतलब इक्वल रहते हैं, ये ऐसे इक्वल रहते हैं, दोनों की इक्वल रहती है और वो मीडियन पे रहता है इनका सेंट्रोमियर, ये बीच में रहता है, ठीक है। अब सब मेटासेंट्रिक में ये थोड़ा सा ऊपर चले जाएगा, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर चले जाएगा। अब जो एक्रोसेंट्रिक आ जाएगा ये थोड़ा सा ऊपर चले जाएगा मतलब, और ये ऊपर वाला थोड़ा बड़ा हो जाएगा, नीचे वाला छोटा हो जाएगा। अब एल शेप के रहते हैं। अब एक्रोसेंट्रिक में क्या होता है, जो एक्रोसेंट्रिक में रहते हैं ना, तो वो ऐसा ऐसा मतलब एकदम एंड पे चले जाता है, जैसे कि ये आ, सब टर्मिनल मतलब उसके एकदम एंड पे चले जाता है, तो वो कैसा शेप का रहता है, जे शेप का रहता है, जे शेप बनता है उसका मतलब। और जो टीलोसेंट्रिक पे रहता है वो बस सिर्फ ऐसा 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 आई शेप का बनता है, सिर्फ आई शेप का मतलब एकदम वो टर्मिनल पे चले जाता है लास्ट में, तो वो आई शेप का बनता है। सो गाइस थैंक यू, आज के लिए इतना ही।